बिहार को चार और नए मंत्री मिलने जा रहे हैं। जी हाँ, दो राजद कोटे से और दो कांग्रेस कोटे से। राजद कोटे से एमएलसी सुनील सिंह का नाम चल रहा है, तो वहीं कार्तिक मास्टर, आपको याद होगा विवाद में आए, कानून विधि मंत्री थे, इस्तीफा देना पड़ा था, लेकिन फिर से एक बार वो मंत्री पद की शपथ ले सकते हैं। कांग्रेस की बात करें तो विजय शंकर दुबे, मदन मोहन झा, अजीत शर्मा जैसे नाम चल रहे हैं। तो इस वीडियो में आपको हम बताएंगे कि आने वाले दिनों में बिहार में जो चार नए मंत्री बनेंगे, दो राजद और दो कांग्रेस से, उसमें कौन-कौन से नाम प्रमुखता से चल रहे हैं। देखिए, विपक्षी एकता की बैठक में सम्मिलित होने नीतीश कुमार, लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव जो हैं वो आज Bangalore चले जाएंगे, Bangalore रवाना होंगे। वहां पर रात में आज भोज है, सोनिया गांधी के द्वारा सभी विपक्षी दलों की भोज होगी, कल बैठक होनी है। उसके बाद जब लौटेंगे नीतीश कुमार पटना अगले दो दिन के बाद, तो फिर बिहार में कैबिनेट विस्तार करना है। अब जो फॉर्मूला सेट किया गया था नीतीश कुमार के द्वारा कि चार विधायक पर एक मंत्री बनाए जाएंगे, यानी किसी भी राजनीतिक दल के अगर चार विधायक होते हैं तो उसमें एक मंत्री पद दिया जाएगा। तो उस हिसाब से अब बारी राजद और कांग्रेस की है। अब राजद पार्टी की पहले हम बात कर लेते हैं, तो राजद से दो मंत्री पद की शपथ लेंगे, जिसमें पहला नाम और प्रमुखता से जिनका नाम लगभग तय माना जा रहा है, खुद लालू प्रसाद यादव उनके पैरोकार रहे हैं। लालू यादव के ही बेहद करीबी और बिस्कोमान के अध्यक्ष एमएलसी सुनील सिंह वो मंत्री बन रहे हैं, ऐसी खबरें आ रही हैं। इनके अलावा दूसरा नाम अगर हम चर्चा करें तो कार्तिक मास्टर। आपको याद होगा कि जब महागठबंधन की सरकार बनी पिछले साल अगस्त महीने में 2022 में, उसके बाद कानून विधि मंत्री बनाए गए थे कार्तिक मास्टर, लेकिन उनके ऊपर कई तरह के केस थे, अपहरण का भी केस था जिसे लेकर विवाद खड़ा हो गया। बीजेपी ने जबरदस्त तरीके से प्रोटेस्ट किया, मीडिया में खबरें चलने लगी, उसके बाद कार्तिक मास्टर से इस्तीफा लिया गया। हालांकि इस्तीफा उसके बाद सुधाकर सिंह से भी लिया गया था, क्योंकि सुधाकर सिंह कृषि मंत्री थे और 1500 करोड़ के घोटाले का उनके ऊपर राइस घोटाला जो था उसके बदले में तेजस्वी यादव ने उनसे इस्तीफा ले लिया। तो इस बार कोटे जो है वो फिर से राजपूत और भूमिहार के ही बन रहे हैं और राजद जो है सुनील सिंह जो कि राजपूत हैं और कार्तिक मास्टर जो कि भूमिहार हैं, मोकामा के रहने वाले हैं, उनका नाम प्रमुखता से चल रहा है। हालांकि एक खबर यह भी है कि अगर कार्तिक मास्टर के नाम पर नीतीश कुमार तैयार नहीं होते हैं तो वीणा शाही जो है वो शायद मंत्री पद की शपथ राजद कोटे से ले सकती हैं। अब बात कर लेते हैं कांग्रेस से कि कांग्रेस से कौन-कौन से वो नाम है जो प्रमुखता से चल रहे हैं। तो आपको बताएं कि जब आ, कांग्रेस से जो दो मंत्री बनाए जा सकते हैं उनमें जिन नामों की चर्चा है उसमें नेता प्रतिपक्ष रहे अजीत शर्मा, पूर्व मंत्री रहे मदन मोहन झा, विजय शंकर दुबे और विजेंद्र चौधरी का जो नाम है वो चल रहा है। और सूत्र बता रहे हैं उनके अनुसार विजय शंकर दुबे और विजेंद्र चौधरी की जो दावेदारी है वो सबसे प्रबल मानी जा रही है। तो इस लिहाज से दो नाम कांग्रेस से विजेंद्र चौधरी और विजय शंकर दुबे, लगभग ये नाम जो है वो तय हो चुका है। नीतीश कुमार भी शायद इस पर मुहर लगा चुके हैं क्योंकि इनके नाम बहुत प्रमुखता से चल रहे हैं। तो बिहार में चार जो नए मंत्री मिलने जा रहे हैं उनमें यही चार नाम हैं, राजद कोटे से सुनील सिंह, कार्तिक मास्टर, विजय शंकर दुबे और विजेंद्र चौधरी। इसके अलावा आपको बताएं कि जब सरकार बनी थी उस समय से ही कांग्रेस में यह विवाद लगातार चल रहा था, क्योंकि कांग्रेस कोटे से दो ही मंत्री हैं, अफाक आलम और मुरारी प्रसाद गौतम, और उन्हें बहुत छोटा छोटा विभाग दिया गया है। तो कांग्रेस लगातार इस मुद्दे को उठा रही थी कि आखिरकार बिहार में हमारा मंत्री पद जो दो अभी बचा हुआ है वो कब मिलेगा। आपको याद होगा कि 23 जुलाई को पटना में विपक्षी एकता की बैठक होती है और राहुल गांधी जब पटना से निकल रहे थे तो उन्होंने बजाबते एयरपोर्ट पर नीतीश कुमार से पूछा भी था कि हमारे मंत्रियों का क्या हुआ, जिन मंत्री पद मिलने हैं कांग्रेस को वो मंत्री पद क्यों नहीं मिले। इस पर नीतीश कुमार ने कहा भी था कि कितना मंत्री बनाना है। तो अब वो समय आ चुका है, चूंकि विपक्षी एकता अब आगे बढ़ चुकी है, ये बात लगभग तय मानी जा रही है कि कांग्रेस, राजद और जदयू जो है वो 2024 का लोकसभा चुनाव साथ लड़ेगी, तो किसी भी तरह का मनमुटाव ना हो, मतभेद ना हो, इसलिए नीतीश कुमार अब मंत्री जो हैं वो दो दो मंत्री कांग्रेस और राजद से बनाने जा रहे हैं। फिलहाल इस खबर में इतना ही, आप बने रहिए The Bihar Top के साथ। मेरा नाम उदीप तारन है, बहुत बहुत शुक्रिया।